Node.js का एक प्रैक्टिकल डेमो करेंगे जहाँ पे हम बेसिक से एग्जांपल लेंगे। तो जहाँ पे सबसे पहले हम लेते हैं एक न्यू फाइल क्रिएट कर देते हैं। अब गाइस यहाँ पे मैं अपने न्यू फाइल का नाम लेता हूँ ऐप डॉट जे एस। हमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर है कि इसको ऐप डॉट जे एस नाम से सेव करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये यहाँ पे ऐप कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे मैं इंडेक्स ले सकता हूँ, ऐप ले सकता हूँ, यूज़र ले सकता हूँ, कुछ भी ले सकता हूँ, बट यहाँ पे जो डॉट जे एस फाइल है ये हमें यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। तो इसी के बेसिस पे फिर आगे नोड का फाइल रन होता है। तो गाइस मैंने एक यहाँ पे एक फाइल बना लिया है, यहाँ पे मैं सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद में मैं सबसे पहले कमांड लिखूंगा कंसोल डॉट लॉग, जो लॉग करने के लिए काम आता है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ Hello World. ये मैंने एक छोटा सा एक लाइन लिख दिया है। अब मैं इसको रन करूँगा। रन करने के लिए मुझे सबसे पहले टर्मिनल ओपन करना होगा। मैं टर्मिनल ओपन कर सकता हूँ विजुअल स्टूडियो का इन इन जो खुद एक डिफ़ॉल्ट होता है, या तो मैं कमांड प्रॉम्प्ट भी ओपन कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैंने विजुअल स्टूडियो का ओपन किया हूँ क्योंकि वो ईजी टू यूज़ है। एंड मैं यहाँ पे लिखता हूँ नोड एंड then file का नाम लिखना है मुझे ऐप डॉट जे एस। तो इस अभी इसमें एक इशू आएगा, ये रन नहीं करेगा क्योंकि ये यहाँ पे जो फाइल दिया हुआ है, फाइल है मेरा फाइल पाथ यहाँ पे दिया हुआ है C user and user name दिया हुआ है, बट मेरा फाइल लोकेशन कहीं और है, तो मुझे पहले वो सेट करना होगा। तो सबसे पहले मैं इसका फाइल का लोकेशन ले लेता हूँ। मुझे यहाँ से ऑप्शन आता है copy relative, copy path, copy path कर लिया मैंने, then C D and paste किया मैंने। सी डी पेस्ट करने के बाद मैं कोड पे गया। अब मैं यहाँ पे अपने एक्चुअल जहाँ पे मेरा कोड लिखा हुआ है वो फोल्डर पे चले गया। Then मैं लिखता हूँ node app dot J S. अब एग्जीक्यूट करता हूँ तो यहाँ पे Hello World यहाँ पे लिख के आ जाता है गाइस। गाइस ये तो एक छोटा सा प्रोग्राम था। अभी इसके अंदर मुझे और भी कुछ लिखना है तो मैं कंसोल लॉग लिख सकता हूँ, this is my first node dot J S program. Save करके then again मैं यहाँ से कम रन करूँगा तो यहाँ पे दो लाइन लिख के आ जाएगा hello world and this is my first node dot J S program. अब मैं यहाँ पे और भी कुछ प्रोग्राम लिख सकता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ यहाँ पे सेट टाइम आउट का फंक्शन डाल देता हूँ। अब ये सेट टाइम आउट मुझे क्या करेगा, सेट टाइम आउट का फंक्शन यहाँ पे लिखते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ console dot log, console dot log में लिखता हूँ टू सेकेंड वेट एंड यहाँ पे टू सेकेंड वेट के बाद यहाँ पे टाइम आउट देना होगा मुझे। तो यहाँ पे मैंने टू सेकेंड का टाइम आउट दे दिया। अब मैं यहाँ पे इसको एग्जीक्यूट करना चाहूँगा तो ये एग्जीक्यूट करता हूँ तो यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाता है। तो जैसे हमारे यहाँ पे सीक्वेंशियल फ्लो हो रहा है, सबसे पहले जा रहा है हमारा कंसोल Hello World पे आता है वो, then वो हमें सेट टाइम आउट पे आया वो, then to second का उसने वेट टाइम दिया, then उसने थर्ड वाला प्रोग्राम रन किया। गाइस यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो आइडियली यहाँ पे फर्स्ट Hello World प्रिंट होना चाहिए था, then to second wait print होना चाहिए था, then this is my first node J S program ऐसा प्रिंट होना चाहिए था। बट ये केस में ऐसा नहीं हुआ गाइस, क्योंकि ये जो हमने यहाँ पे फंक्शन लिखा हुआ है सेट टाइम आउट का, ये हमारा nodejs का फंक्शन नहीं है, ये सी प्लस प्लस का फंक्शन है। गाइस अब यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि यहाँ पे हम nodejs पढ़ रहे हैं, nodejs के अंदर सी प्लस प्लस का फंक्शन कहाँ से ऐड कर दिया। गाइस जो nodejs जो बना हुआ है, जो nodejs जो रन करता है वो 92% जो होता है वो जावास्क्रिप्ट के बेसिस पर रन होता है एंड उसमें जो 8% जो है वो C and C plus plus का कोड लिखा हुआ है। तो ये जो है हमारा सेट टाइमआउट का फंक्शन सी प्लस प्लस में लिखा हुआ है। ये सेट टाइमआउट कैसे एक्चुअल में एग्जीक्यूट करता है, कंसोल लॉग एग्जीक्यूट कैसे करता है, ये सारा हम एक जब node.js का आर्किटेक्चर स्टडी करेंगे तब ये हमारा तब हाँ आपको और क्लियर समझ जाएगा। गाइस ये वीडियो में आपके लिए इतना ही। अब हम जो नेक्स्ट वीडियो करेंगे वो हम node.js का आर्किटेक्चर पे देखेंगे। Till then keep learning, keep exploring and keep programming. Thank you.